वेल्लीकम् तो दा हैंवेंट परेंट कोचिंग क्लासे तो आज फिर इंगलीज आगे पढ़ना चाहर कर थे इंगली ग्रामर में सेंटेन्स चेप्टर चाहर क्फ़ोरा था हमने कहां तक पढ़ लिया था हम ने दुम को सेंटेन्स के टाइपस न पढ़ा रहे थे न असरेटि झेल देंसा हीло बताय से तुम लोगों को कि जो और होते हैं दूसरा होता है क्या निगेटीटी सेंटेंज तो अब में क्या पढ़ना है इस ढोली ता ख़ली तो fifty ट अकर चाहूंनम और ऐसर अब्रतव मनल्स के लिखा में है था सब्सक्विक Nerd और यों निगेटिव सेंटेंस निगेटिव सेंटेंस को हिंदी में नकरात्मक वाग के कहते हैं ठीक है नकरात्मक वाग के सेंटेंस को वाग के निगेटिव को नकरात्मक ओके तो जो निगेटिव सेंटेंस होते हैं पहले देख लो negative sentence कहतेगी से, समाझ भलो थोड़ा सा तो इससे जो होता है такой感, किसी चीज़ को माना करने, negative words लेखे होंगे ला है एक होता है no, never, not यह होता है तो इसमें सारा क्या माना करने का बाह निकलता है जैसे तुमारी friends लोग push ते होंगे कि घूमने चलोगे तो तुम लोग कहते हो नो हमको पढ़ना है क्लास करना है तो मना करने का भाव निकला की नहीं ममा कहते हैं खाना खाना है तुम लोग कहते हैं नहीं ममा नहीं खाना खाना है बोलोगे नो ममा खाना नहीं खाना ऐसा बोलते हो कि नहीं तो मना करते हो ना कि यह काम नहीं करना, कुछ काम के लिए मना करते हैं ना उसमें, कि हमको यह काम नहीं करना, ठीक है, तो देखो पहले डिपनीशन लिख लो क्या होती है, ऐसे बस समझ लो क्या होता है, वी यूज, दीज, सेंटेंसेज, यह अलग लिखा हुगा है, इसमें ब्रैकेट हैसे बना लो, दीज, सेंटेंसेज, पॉर, रिजेक्शन, रिजेक्शन करना होता है ना, रिजेक्शन सुने होगे वर्ड, वही रिजेक्शन है, आदमी आजकल सिर्फ रिजेक्ट जादा होता है जो आप हो चाहिए जिस फिल्ड में हो उसको रिजेक्शन जादा मिलता है ठीक है बस hard work करते रहो ये भी hard जाएगा ठीक है तो negative words क्या है we use these sentences for rejection ठीक तो इसका structure देख लेते हैं कैसे structure बनता है जैसे affirmative sentence में structure नहीं बताया था subject आता है helping verb आता है main verb आता है plus other words आते हैं तो इसमें भी same ऐसा ही structure रहेगा दो को structure को मैं short form में लिखे दे रहा हूं ठीक और क्या होगा subject subject को short form में फिर क्या आता है helping verb आता है और helping verb के बाद क्या आते हैं not और never यह जो no होता है इसका अलग इसका structure रहता है तो पहले not और never का structure पढ़ लो फिर उसके बाद मैं no का भी लिखाता हूं ठीक no का अलग रहता है वो थोड़ा सा अलग है ठीक something different तो आगे देखो इसके बाद not या never आता है helping verb के बाद फिर उसके बाद आता है main verb main verb समझते हो कि जो main काम होता है खाना पीना ऐसा सारा action मतलब main verb फिर उसके बाद other words other words यहाँ पास लिख लो ठीक है तो पहले हमने क्या देखा subject देखा फिर उसके बाद helping verb फिर not या never main verb फिर other words re-ordering मतलब re-arrange वाले जो question रहते हैं उसमें सबसे ज़्याद यह structure महिन रहता है अगर जिसको structure याद हुआ तो वो question सही कर ले जाता है और जिसको structure नहीं याद हुआ तो गलत कर देता है देखो affirmative sentence और negative sentence में अंतर कितना है structure में खास कर उसमें भी subject आया था फिर उसके बाद helping verb आया था फिर क्या आया इसमें क्या आगया not or never आगया लेकिन उसमें negative नहीं था affirmative था positive वाला था तो not or never ना के drag main verb आता है इसमें सिफ not or never और यह helping work के बाद ही हमें इसा not or never का use होता है एक है इसा याद रखना not or never फिर main verb फिर other words ओके आगे देखते हैं अब structure हो गया example देखो लिख गया सबका ठीक है वीडियो को like करो subscribe करो ओके share करो ज़्यादा ज़्यादा example देख लो इसका अभी no वाला structure करा रहा हूं not or never का हो गया और no वाला structure इसके बाद करा रहा हूं ठीक है तो example जैसे हैं बोल दे Mohan does not play इसके लुडो ठीक है तो इसमें क्या लिखा है मैंने कि Mohan जो है वो लुडो नहीं खेलता है ठीक तो देखो मैंने structure लिखाया था ना क्या लिखाया था structure कि पहले subject आएगा फिर helping verb आएगा फिर not या नेवर फिर main verb इसा ही लिखाया था ना कुछ फिर other words अब देखो उपर वाले उसमें follow हो रहा है कि नहीं यह नीचे copy करके देखो पहले लिखाया मैंने subject आग Ali subject mohan नाम है काम कर रहा है किए subject हो होता है जो काम करता है या जिसके बारे कुछ बताए जाता है यहाँ पर Con perform खेलना भी काम नहीं खेलना यह यह काम crowded खिक तो वरभ आएगा तो problem हुआ सब्जेक्ट आ गया, ठीक है सर, सब्जेक्ट वाली बात पूरी हो गई, फिर does क्या है, helping verb है, लिखाया है कि नहीं, does helping verb के बारे में, ठीक है, ठीक है सर, फिर not आ गया, not or never मैंने structure में लिखाया है, helping verb के बाद not or never आएगा, आ रहा है not, और फिर ये play, खेलना, action है कि नहीं, तो main verb है, अफिर ये ludo, other words में आ गया हूँ, structure follow हुआ, ठीक, अब ऐसे ही तुम सहे, जित्ते सारे structure बना सकते हो, इसी बेस में, structure को ध्यान रखना है, हमको ऐसा sentence बनाना है, कि जिसमें पहले subject आए, फिर helping verb लेकर आना है, फिर not or never लेकर आना है, फिर main verb ये other words में लेकर आ सकते है ओके, चलो एक structure और देख लो, बस, ये लिखा रहे हैं नहीं, तो मैं ये example हटा रहा हूँ पिर, चलो देखो, तो, विराट को ली, इस नौट मेकिंग सेंचुरी लाश्ट में, फुली स्टॉप, टेक, तो इसका अंकलब ये है कि विराट के लिए, जो है, वो सेंचुरी नहीं बना रहा है, टेक है, यही है न, इस नौट मेकिंग सेंचुरी, टेक, तो देखो, सब्जेक का रहा है हिने, विराट को ली क्या हुआ हमारा, सब्जेक हुआ, फिर उसके बाद हम क्या बोले, हेल्पिंग वर्ब आना चाहिए, जमाना हेल्पिंग वर्ब हो गया, फिर उसके बाद हम ने देखा, कि स्ट्रेक्चर में लिखा है, नौट या निवर आना चाहिए, तो नौट आया की नहीं आया, निवर भी इसके जगा लगा सकते हैं, ठीक, उसका अंतलो जाता है, कभी नहीं, ऐसा आता है, ठीक, मेकिंग, मेन वर्ब हो गया, और सेंचुरी, अदर वर्ड्स हो गया, ओके स्ट्रेक्चर फालो करो सिर्फ, ये अदर वर्ड्स में आगया, सारा लिख लो ऐसे ही, एक बार बता दिया ना, खुद से मेहनत करोगे तो ज़्यादा आएगा, जैसे कहते हैं ना, कि खुद से डून डून के पढ़ो, तो चीजे ज़्यादा समझ में आती है, वैसे ही, अ सिर्फ, कहा जाता है, कि एक हफ्ते अगर किसी चीज को रिवाइज करते रहो, तो फिर वो जिन्दगी में कभी नहीं भूलती, लेकिन अगर सिर्फ एक दिन पढ़ोगे, दूसरे दिन नहीं पढ़ोगे, तो भूल जाएगी, टेक, चलो आगे देखते हैं, निगेटिव ए होती है, उसमें भी subject के बाद helping verb आता है, helping verb के बाद no आता है, लेकिन उसमें no के बाद main verb ना के noun आ जाता है, क्या जाता है, noun, noun के बाद other words, ठीक है, सिर्फ इतना changement है उसमें कि no के बाद noun आता है, क्या आता है, noun, यहां not या never के बाद हमने पढ़ाय था कि main verb आता है, लेकिन इसमें क्या है नॉट आता है फिक जैसे हम बना दें मनलब नॉ की बात आता है नाउन एक्जाम्पल देख लो कि वी हैव कि नो कि काड मतलब हमारे पास क्या कार नहीं है ऐसा मतलब निकलना ना है कर नहीं प्रत्वी में कोई भी वस्तुए पुछ भी है तो मुसको नाम के बिना तो जानते नहीं है लेजना मतलब हर वस्तिया वेक्ति जिसका भी नाम है सारा चीज यहां हो गया है प्रितिवी में सारा नाउन है ठीक तो कार नाउन हो गया नो के बाद नाउन आया है है क्या हुआ helping word हुआ अब भी हमारा subject subject में वो भी क्या है noun है की pronoun pronoun ग्रोना ओड, तो अब इसके आगए हमको इंट्रगेटीव सेंटेंस पढ़ना है, निगेटीव सेंटेंस कंप्लीट हो गया, इंट्रगेटीव सेंटेंस अगर पढ़ लें, बस आज की क्लास बहुत हो जाएए, थिक, तो रफ करना हो मैं इसको, जल्दी स देखों इंट्रग सेंटेंस इसी से इंट्रोगेशन बनता है जो इंट्रोगेट करते हैं पूस्टाच करते हैं इसी से बनता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्योंकि उसमें सबसे जादा यहीं इंट्रोगेटिव वर्ट्स का यूज करते हैं पूस्टाच में तुम कहां गया थे वहां क्या कर जवाब देना रहता है तो इंट्रोगेटी सेंटेंस देख लेते हैं इंट्रोगेटी जो सेंटेंस होता है इसको इंदी में कहते हैं इसको इंदी में कहते हैं प्रेस्ने वाचक वाक के क्या बूलेंगे प्रेस्ने वाचक वाक के ठीक है तो देखों इंदी से ही समझ में आ र तेंडेंस भी होता है, वो भी two types का होता है, एक होता है first type, दूसरा होता है second type, ऐसे ही बारते हैं, first type को बोलते हैं yes or no, interrogative types, ठीक है, कि उसमें यस या नो में जवाब देना रहता है, जैसे पूछेंगे, कि जैसे मम्मा पूछती है, क्या तुम खाना खाऊगे, तो बोलते हैं, नहीं, यस या नो में बोलते हैं, नहीं खाऊँगा, हाँ खाऊँगा, ऐसा बोलते हैं कि नहीं, पापा पूछते हैं कि क्या तु जो बोल जाओगे तो बोलते हूं नहीं तो फिर पापा जब अज़स्ती बेशते हैं ऐसा आप कोशन करते हैं कि नहीं तो फर्स टाइप देख लेते हैं और शेकेंड टाइप में जो रहता है चलो करते जाओ तो एक-एक बताता जाओँ पहले देखो फर्स टाइप इसका structure देखना है first type को yes या no integrative type कहते है integrative types types ठीक है yes या no integrative types तो इसका जो structure रहता है मैंने तो यह तो बताया दिया कि इसमें ऐसा question करते है कि इसमें हमको सिर्फ yes बोलना रहता है या no बोलना रहता है तो इस structure कैसा बनता है short form में structure आगे तो इसमें helping verb से शुरुवात होती किसे शुरुवात होती helping verb से helping verb के बाद क्या आता है subject आता है subject की बाद क्या आता है main verb आता है main verb की बाद क्या आता है other words सबसे important चीज अगर last में question mark नहीं होगा तो गलत हो जाएगा last में क्या आएगा क्योंकि question किया जा रहा है तो last में question mark helping verb subject plus main verb other words फिर last में question mark तो इसमें देख लेते हैं देखो ऐसे sentence इसी structure से बनेंगे जिसमें yes या no में जो आप देना पड़ेगा okay तो example देख लेते हैं हो गया रख कर रहा हूँ last में इसमें question mark नहीं भूलेंगे interrogative sentence में question mark आएगा जैसे paper तुम लोग news paper पढ़ते रहोगे कोई headline लिखी रहेगी कि ऐसा लिखा रहेगा कि आज तूफान आने वाला है तो उसमें last में लिखा लगा रहेगा question mark तो उसका अतलब यह है कि क्या आज तूफान आने वाला है last में question mark नहीं जो ले लगा रहते हैं सारा चीज यह question mark है okay example देखो is mohan reading a book last में question mark कि क्या mohan book पढ़ रहा है ऐसा है ना तो देखो इस में क्या कोई हमसे पूछेगा क्या mohan book पढ़ रहा है तुम45ταν subject भी आया both the МыInword and other words कोशन मार्ड लाज़ी कोशन मार्ठ तो यह पूरा, तो हमारा इस्ट्रक्चर क्या? फालो हो रहा है यह सब्सक्रेक्छर आपका इस्ट्रक्चर मत्तुल फालो हो रहा है तो दूसरा देख एक और एक जमальномद देख लो तेक है और इसी में कोशन बना देते हैं यह रेंज वाला कि उसमें यह मोहन को पहले कर देंगे इच को बाद में कर देंगे लाच में कोशन माट भी लगा रहेगा और रीडिंग को उठा की इदर रख देंगे तो ऐसे सेट करना रहता है अब जिसको इस च्रक्चर नहीं याद दूसरा सेंटेंस देखो देखो क्या लिखा है क्या तुम मेरा नम जानना चाहते हो ऐसा लिखा है ना तो कोई पूचे का तुम किसी का नम जानना चाहते हो तो क्या बोलोगी यस या नो में जॉब मिल रहा है कि नहीं अब देखो सब मेरा structure फालो हो रहा है कि नहीं do helping verb you subject want main verb आगया फिर other words में फिर से क्या आगया यह no फिर इसमें यह पूरा other words हो जाएगा ठीक तो इसमें क्या है इसमें दो verb यूज हुए ना यह no फिर से verb आगई तो यह main verb है तो के बाद कोई भी वर्ब यूज होती है तो हमीज़ा फर्स फॉम में रहती है एक है सिर्फ यहां पर इत्ता समझ लो आगे पिर उसका रूल्स पढ़ेंगे कि हमारा लास्ट में अधर वर्स आ रहा है और लास्ट में कोशन मार्ग ओके आगे हम लास्ट टॉपिक है बस कई लिए इतना ही अगै तो सेस्ट टाइट पड़ लेते हैं यह हो गया ना से क crush नहीं रहेता सिर्फ उसमें क्या रहता है डगली यह –श वार्ड बबब्रерм समझते ना जो पूसकिन वाले वाड होते हैं वाड वाई वैयर मतलब ऐसा पूस्ते क्या कब कईसे कां क्यूं कईसे हुआ यह town पुश्थे रहते न तो सब क्वश्चन ही तो है गत्व डालेंगे सेकर्ड टाइप तो जो सेकर्ड टाइप इंट्रोगेटिटी सेंटेंस होता है उसको डावलो एच वर्ड टाइपस भी कहते हैं डावलो एच वर्ड टाइपस ठीक है तो अब यह डावलो एच वर्ड टाइपस क्यों कहते हैं तो हम पहले उसको देख लेते हैं पहले यह देख लेते हैं कि इंट्रोगेटिव जो डावलो एच वर्ड होते हैं क्या तुम वहां गये थे, क्यों वहां तुम गये थे, कब वहां तुम गये थे, कहां तुम गये थे, ठीक है, ऐसे question करते हैं न, तो वह सारे interrogative word है, तो interrogative word देख लो, बिनी को English में, जैसे मैंने example दिया, बिनी को English में देख लो, what, what means क्या, सब को मालूम है, इसका जवाब होता है, what, where, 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 कहा, how, when, why, which, which मतलब कौन सी, okay, who's, और एक होता है, whom, ठीक है, और क्यों question word होते हैं, जिसे, how many बन जाता है, how many, how much, क्या होता है, how much, यह सारे क्या है, interrogative words है, क्या है, interrogative words है, what मतलब होता है, क्या, where, कहा, how, कैसे, when, कब, समय के लिए होता है, why, क्यों, which, कौन सी, who, किसका या किसकी, whom भी है, same होता है, यह सिफ परसन के लिए यूज़ करते हैं, किसका या किसकी, how many, मतलब यह संख्या में कितना होता है, how many, how many, do you have, how, मतलब ऐसा, kites बोल सकते हैं, how many do you have, कितनी पतन है, ऐसा होता है, कितनी होता है, how much का प्रियोग, मात्रा के लिए करते हैं, कितनी मात्रा, ऐसा होता है, how much, okay, जो मतलब uncountable noun रहते हैं, यह तो अलग topic है, इसको अभी आगे पढ़ाता हूँ, how many, how much, यह सारा बताऊंगा, ठीक है, है कि नहीं, चलो आगे देखते हैं, जल्दी से इसका structure देखते हैं, एक्जामपल देखते हैं, ओके, structure क्या बनेगा, तो इस structure जो इसका बनता है, wh word से सुरुवात होती है, wh word अभी बता दिये हैं, ठीक है, फिर उसके बाद क्या आता है, helping word आता है, फिर जो हमने first type वाला लिखा है, तो same copy कर दो, subject, main verb, plus other words, plus question mark, okay, last में question mark आएगा, क्योंकि इसमें, जो ये रहता है, type second, type joint, इसमें क्या रहता है, जो question word रहते हैं, क्योंकि क्यों नहीं खाते हो, फिर मम्मा उठा के ऐसा मारती आरती है, तो खाना खाया करो, ठीक है, तो आगे देखो, एक जांपल, भाई, ले लेते हैं, okay, भाई, आ, यू, making food, last में, question mark, मतलब, तुम खाना क्यों बना रहे हो, ऐसा है न, why are you making food, why are you making food, तो देखो, मेरा structure फालो हो रहा है कि नहीं, क्योंकि अभी हमको यहां पस यह important है, नहीं हमारा sentence, जो इंट्रोगेटी, second type, वो structure फालो ना चाहिए, ठीक है, देखो, डबले एच वर्ड आ रहा है, फिर helping verb आ रहा है, फिर subject हा सर आ रहा है, फिर main verb भी आ रहा है सर, और food other words भी आ रहा है, लास्ट में क्या रहा है, question mark भी आ रहा है सर, टेक है, तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, फिर next class में इसको एक बार और इसके example बता दूँगा, थोड़े से और बता दूँगा, फिर उसके आदम को imperative sentence पढ़ना है, thank you guys,